Hello friends, welcome to YouTube channel 4apki Success। चलिए तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज के इस वीडियो में हम कंप्यूटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन यहाँ पर सोल्व करने वाले हैं। जो आपका Railway NTPC 2016 का एग्जाम लगा था वो टोटल 44 शिफ्ट में लगा था और हर शिफ्ट में कंप्यूटर से आपको 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इन सभी क्वेश्चंस को हम आज यहाँ पर सोल्व करने वाले हैं क्योंकि आपकी हर एग्जाम के लिए ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। और देखिए जिस भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता हो तो अपना आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं। आपकी आने वाली हर एग्जाम के लिए ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। NTPC, group D, Rajasthan police, Rajasthan patwari, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आपको क्लास को मिस नहीं करना है, डेली आपको क्लास में आना है। तो चलिए यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है? तो देखिए ये कहा जाता है कंट्रोल यूनिट को। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कंप्यूटर का मस्तिष्क कौन सा है? तो ये होता है सीपीयू। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो ये नहीं है स्कैनर। ऑप्शन यहाँ पर बी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो ये होता है आपका जॉय स्टिक। ऑप्शन यहाँ पर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कंप्यूटर के लिए कौन सा डिवाइस एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो ये नहीं है मॉनिटर। ऑप्शन यहाँ पर डी राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण स्टोरेज डिवाइस नहीं है? तो ये नहीं है मॉडेम। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट हो जाएगा, मॉडेम। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भंडारण उपकरण अब अप्रचलित हुआ है? तो ये हुआ है फ्लॉपी। यहाँ पर ऑप्शन आपका यहाँ सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया गया था डगलस एंगलबर्ट के द्वारा कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किया गया था। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, कंप्यूटर डैश के बिना काम नहीं कर सकते। तो यहाँ पर राइट आंसर है option A CPU. Next question है, कंप्यूटर की किस पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक भाषा का प्रयोग किया गया था? तो ये किया गया था कंप्यूटर की पहली पीढ़ी में। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, दुनिया का पहला प्रोग्रामर किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है एडा लवलेस को। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ये नहीं है आपका सी प्लस प्लस। यहाँ पर ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, C plus plus. Next question यहाँ पर है, कंप्यूटर नेटवर्क के संबंध में टीसीपी का विस्तार क्या है? तो ये होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल सी यानी कि सॉरी टीसीपी का पूरा विस्तार होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैप्चा डैश एक कंप्यूटर प्रोग्राम है। तो ये होता है मानव इनपुट को मशीन इनपुट से अलग करने के लिए। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? तो ये नहीं आपका कौन सा, स्पेम। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, वेब पेज डैश का उपयोग करके बनाए जाते हैं। तो ये बनाए जाते हैं एच टी एम एल का यूज करके। ऑप्शन आपका ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर शब्दावली में एम आई पी एस का अर्थ क्या है? तो एम आई पी एस का अर्थ होता है, क्या होता है, million instruction per second. Option यहाँ पर बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उपकरण में जायरोस्कोप का प्रयोग किया जाता है? तो जायरोस्कोप का यूज किस में किया जाता है? ये किया जाता है कंप्यूटर माउस में। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कंपाइलर क्या है? कंपाइलर क्या होता है? तो एक ये सॉफ्टवेयर होता है कंपाइलर। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लॉग इन नाम और पासवर्ड का सत्यापन किस लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है उपयोगकर्ता के प्रमाणन हेतु। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Network computer network operating system है जिसे डैश द्वारा विकसित किया गया है। तो ये किया गया किसके द्वारा? नोवेल के द्वारा। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा, नोवेल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। मैकेफ डैश है, तो मैकेफ बताना है क्या होता है? तो ये एंटीवायरस सॉफ्टवेयर होता है मैकेफ। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, लैन का अर्थ क्या है? लैन का अर्थ पूछा गया है तो ये होता है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क लैन का अर्थ होता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित नेटवर्क यहाँ पर आपको करेक्ट कर लेना है। आपका यहाँ पर क्या होगा? टोपोलॉजी, टोपोलॉजी। ओके, यहाँ पर आपको करेक्ट कर लेना होगा आपका टोपोलॉजी। तो देखिए निम्नलिखित नेटवर्क टोपोलॉजी में से इसकी संचरण गति उच्चतम होती है, तो ये होती है लैन में से, किसमें? लैन में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डब्ल्यू एल ए एन का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यू एल ए एन का पूरा नाम बताना है, तो ये होता है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एम एस पावर पॉइंट में सभी स्लाइडों के फॉन्ट को दूसरे फॉन्ट में बदलने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कमांड दिया जाता है? तो ये दिया जाता है फॉर्मेट डैश रिप्लेस फॉन्ट्स। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है आपका, इंटरनेट की किस दिग्गज कंपनी ने तेलंगाना में ग्रामीण सेल्फ हेल्प ग्रुप को सशक्त बनाने के लिए अपने उत्पादों का ऑनलाइन प्रचार करने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो ये की गई है फेसबुक के द्वारा। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, भारतीय मूल के शिव अय्यादुरई किसके आविष्कार से जुड़े हैं? तो ये जुड़े किसके आविष्कार से? ईमेल के आविष्कार से। तो ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपका है, आईपी पते, क्या करना है? आईपी पते के बिंदुदार दशमलव प्रारूप में हर सेट को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ऑक्टेट। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फायरवॉल के संबंध में विषम कथन का पता लगाइए। तो ये आपका होता है कौन सा? फायरवॉल आग से कंप्यूटर की सुरक्षा करता है, ये बिल्कुल रॉन्ग है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 1975 में। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा 1975। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एक एकीकृत परिपथ जिसे आईसी चिप भी कहा जाता है और एक छोटी प्लेट पर निर्मित इलेक्ट्रॉनिक परिपथों का एक समूह है जो डैश से बना होता है। तो आईसी चिप पूछा गया ये किसकी बनी होती है आईसी चिप? तो ये बनी होती है किसकी? सिलिकॉन की। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, कंप्यूटर, आपको यहाँ पर करेक्ट कर लेना है। कंप्यूटर इस्तेमाल होने, कंप्यूटर में इस्तेमाल होने वाली इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी चिप बनाने में निम्नलिखित में से कौन से रासायनिक तत्व टेट्रावैलेंट उपधातु का इस्तेमाल किया जाता है? तो देखिए इसमें किया जाता है किसका? सिलिकॉन का। ऑप्शन आपका सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश एक यंत्र होता है जो डिजिटल जानकारी को एनकोड करने के लिए संकेतों को मॉड्यूलेट करता है और संचरित जानकारी को डीकोड करने के लिए संकेत को डीमॉड्यूलेट करता है। तो ये आपका कौन सा होता है? ऑप्शन यहाँ पर सी आपका राइट हो जाएगा, मॉडेम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विषम चुनिए। विषम यहाँ पर आपको बताना है कौन सा है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा, एंटीवायरस ये तीनों से विषम है, अलग है। क्वेश्चन बी आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कितनी बिट्स एक बाइट के बराबर होती हैं? तो ये होती हैं किसके? आठ बाइट के बराबर होती हैं। ओके, यानी कि आठ बिट्स जो होती हैं वो एक बाइट के बराबर होती हैं। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कंप्यूटर मेमोरी का सबसे बड़ा साइज कौन सा है? तो ये होता है कौन सा? योटाबाइट। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे छोटी इकाई के मेमोरी का नाम बताइए। तो यहाँ पर आपको सबसे छोटी पूछी गई तो ये होती है कौन सी? टेराबाइट। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट हो जाएगा, टेराबाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर किसे माना जाता है? तो देखिए ये माना जाता है कौन सा? परम 8000 को। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, mobile operating system software Android OS 2007 में किस कंपनी ने विकसित किया था? तो ये किया गया था किसके द्वारा? यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट है, गूगल कॉरपोरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लग रहे हैं तो प्लीज़ अपने सभी दोस्तों के पास में शेयर करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना कि आपको ये क्लास कैसी लगी है। ओके, तो यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आईसी यानी कि आईसीटी किसका संक्षिप्त रूप आपको बताना है, क्या होता है। आपको यहाँ पर करेक्ट कर लेना है। आईसीटी का आपको संक्षिप्त रूप पूछा गया है तो ये आपका होता है कौन सा? इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, डैश माइक्रोचिप्स बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो ये किया जाता है सिलिकॉन का। यहाँ पर ऑप्शन आपका बी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नई एमएस एक्सेल वर्कशीट में स्तंभों की अधिकतम संख्या डैश होती है। तो ये होती है दो की पावर आठ, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? तो ये नहीं कौन सा आपका डोस, ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लाइट पेन क्या है? लाइट पेन आपको बताना है क्या होता है, तो ये एक इनपुट डिवाइस होता है लाइट पेन। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर को संक्रमित करने वाला वायरस नहीं है? तो ये नहीं है कौन सा? नॉर्टन। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा, नॉर्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, चयनित पाठ्य की प्रतिलिपि यानी कि कॉपी करने के लिए कुंजी बटन पर किस कुंजी संयोजन का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस सी, यानी कि ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ऑफसाइट केंद्रों संग्रहित डाटा तक की पहुंच इंटरनेट पर पाने को डैश के रूप में जाना जाता है। तो ये जाना जाता है क्लाउड कंप्यूटिंग के नाम से। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, डेटा रूपांतरण के साथ क्या सच नहीं है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है अन्य मॉड्यूल से डेटा प्राप्त करना। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, बी ए टी डैश के लिए फाइल सेलेक्शन यानी होती है, क्या होती है? एक्सटेंशन होती है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो हो जाएगा बैच फाइलिंग। यहाँ पर ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एम एस एक्सेल में पूरी पंक्ति का चयन करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है शिफ्ट प्लस स्पेस का। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नेटवर्क पर पहला एसएमएस भेजा गया था? तो ये भेजा गया था वोडाफोन पर। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट हो जाएगा, वोडाफोन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, एक संगठन द्वारा उसके कर्मचारियों के लिए अन्य उपयोग के लिए किए जाने वाले निजी नेटवर्क को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है क्या? इंट्रानेट। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन एक त्वरित संदेश एप्लीकेशन नहीं है? तो ये नहीं आपकी कौन सी? गूगल क्रोम। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपग्रह सेवा प्रदाता है? तो ये आपका कौन सा है? इंटेल सेट। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option D Intelsat. Next question देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है, एक दोहरे घनत्व वाली 3.5 इंच फ्लॉपी डिस्क की भंडारण क्षमता कितनी है? तो ये होती है 1.44 MB, यानी कि यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका डी यहाँ पर बिल्कुल राइट है, 1.44 MB। Next question की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा DBMS का उदाहरण नहीं है? तो ये नहीं कौन सा? अपाचे। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर बायोस का क्या कार्य है? तो यहाँ पर बायोस का कार्य आपको बताना क्या होता है? तो ये होता है सिस्टम हार्डवेयर के पुर्जों को प्रारंभ करना। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह का सदस्य नहीं है? तो ये नहीं कौन सा? फायरवॉल। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, फायरवॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, आईपी एड्रेस का अभिप्राय क्या है? तो ये होता है एक संख्यात्मक नेटवर्क लेबल। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका है, एक एमएस एक्सेल सीट पर काम करते समय एक कक्ष में कोई फॉर्मूला दर्ज करने के लिए फॉर्मूला से पहले क्या आना चाहिए? तो देखिए यह आना चाहिए आपका क्या, इक्वल का आपका साइन आना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, जिसमें सभी नोड्स सीधे एक सामान्य केंद्रीय कंप्यूटर से जुड़े होते हैं, वह लोकल एरिया नेटवर्क क्या कहलाता है? तो ये आपका कहला जाता है स्टार। क्या होता है? स्टार। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ड प्रोसेसर का क्या होता है, उदाहरण नहीं है। जो वर्ड प्रोसेसर होता है उसका आपको एग्जाम्पल यहाँ पर कौन सा नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, हाइपर टेक्स्ट संबंधित फाइल। यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option B Microsoft Excel. Okay, जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है यह एक वर्ड प्रोसेसर का एग्जाम्पल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सी एस एस फाइल विस्तारण सामान्यतः किस प्रकार के फाइल का संदर्भ देता है? तो ये होता है कौन सा, हाइपर टेक्स्ट संबंधित फाइल। ऑप्शन यहाँ पर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, कंप्यूटर शब्दावली में यू आर एल का विस्तार क्या है? यू आर एल का आपको यहाँ पर फुल फॉर्म बतानी है क्या होती है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अनचाहे ईमेल को सामान्यतः क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है स्पैम। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एम एम यू का विस्तार क्या है? तो ये होता है मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, memory management unit M M U का विस्तार होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, मानक विंडोज के कुंजी पटल पर कुंजियों की संख्या बताइए। तो देखिए ये होती है कितनी, टोटल बारह कुंजियों की संख्या होती है किसमें, मानक विंडोज की कुंजी पटल पर। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन आता है, यूएसबी का अर्थ है। यूएसबी का अर्थ है यहाँ पर आपको बताना है, तो ये होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या होता है, यूनि यूनिवर्सल सीरियल बस इसकी फुल फॉर्म होती है यूएसबी की। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, और सभी क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन का आपको स्किप नहीं करना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प द्वितीयक भंडारण उपकरण नहीं है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा रैम। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एंड्रॉइड के विकास के लिए आधिकारिक भाषा कौन सी है? तो ये होती है कौन सी, जावा। ऑप्शन यहाँ पर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, U N I X operating system किसका ट्रेडमार्क है? तो ये होता है किसका आपको बताना है, तो ये होता है बेल, यानी कि बेल लेबोरेटरीज का। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा, बेल लेबोरेटरीज का क्या होता है ये डे, डेट ट्रेडमार्क होता है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एनकोडिंग के संबंध में असंगत का पता लगाइए। तो यहाँ पर आपको एनकोडिंग के लिए पूछा गया है कि इसके संबंध में असंगत यहाँ पर कौन सा कथन आपको दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोडित डेटा का पुनः रूपांतरण। चलिए तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, जब कंप्यूटर स्विच ऑन किया जाता है तथा ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से मेन मेमोरी से लोड होता है तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिए ये कहा जाता है इसको बूटिंग किसको बोलते हैं। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ट्रोजन एक डैश का एक प्रकार है। तो ट्रोजन यहाँ पर पूछा गया कि ट्रोजन किसका प्रकार होता है, तो देखिए ये किसका होता है आपका, यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कौन सा, मालवेयर। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी बिल्कुल सही है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, शब्द हब के साथ क्या सच नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हब एक सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्विटर किसने संस्थापित किया था? तो ट्विटर आपको बताना है किसके द्वारा संस्थापित किया गया था, तो ये किया गया था इवान विलियम्स के द्वारा। यहाँ पर ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, कंप्यूटर के संबंध में डब्ल्यू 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 का विस्तार क्या है? तो यहाँ पर आपको डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म पूछी गई है, क्या होती है, तो ये आप सभी को पता होगा। तो ये होती है वर्ल्ड वाइड वेब। क्या होती है? World wide web. तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कंप्यूटर के संदर्भ में ऑनलाइन का अर्थ निम्न में से क्या नहीं होता है? तो यहाँ पर ऑनलाइन का आपको अर्थ बताने की कौन सा नहीं है इनमें से। तो देखिए ये आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, एक गैर कार्यात्मक इकाई में कनेक्टिविटी की स्थिति। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न में से क्या सामान्यतः गणना नहीं कर सकता? तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जो हो गणना नहीं कर सकता है। तो ये आपका नहीं कर सकता कौन सा, प्रिंटर। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के संदर्भ में बी I T इसका संक्षिप्त नाम है। तो यहाँ पर आपको बी I T का यहाँ पर संक्षिप्त नाम बताना है क्या है, तो ये होती है बाइनरी डिजिट, यानी कि अंक। क्या होती है? बाइनरी डिजिट। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक उपयुक्त चुनकर रिक्त स्थान भरें। चूंकि मोबाइल बैंकिंग का प्रचलन बढ़ता ही जा रहा है, भविष्य के वित्तीय लेन देन डैश प्रौद्योगिकी पर आधारित होंगे। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर बताना है रिक्त स्थान में क्या यहाँ पर भरा जाएगा। तो ये होगा कौन सा, वायरलेस। ऑप्शन यहाँ पर ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को डैश क्लिक करने पर यह डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ का चयन करता है। तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, ट्रिपल। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, कितने गीगाबाइट से एक टेराबाइट बनता है? तो देखिए ये बनता है 1024 गीगाबाइट से क्या बनता है, एक टेराबाइट बनता है। तो यहाँ से ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को संपादित करते समय कॉपी और पेस्ट करने के लिए क्रम से ये संयोजन कुंजियां प्रयुक्त होती हैं। तो देखिए कौन कौन सी कौन सी कुंजियों का यूज किया जाता है। तो देखिए ये किया जाता है इसका कंट्रोल प्लस शिफ्ट और कंट्रोल प्लस वी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कोई व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कहलाता है यदि वह सक्षम हो केवल। तो यहाँ पर पूछा गया है कोई व्यक्ति जो है वो कंप्यूटर साक्षर कब कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा आवश्यक एप्लीकेशन को चलाने में। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलने वाले प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं कंपाइलर। क्या बोलते हैं? कंपाइलर। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज पर वापस आने वाले यूजर्स की पहचान के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है किसका? कुकीज का। यहाँ पर ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा, कुकीज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, यूनिकोड प्रदान करता है। तो यूनिकोड क्या प्रदान करता है? तो देखिए ये करता है प्रत्येक लैंग्वेज के सभी कैरेक्टर के लिए विशेष कोड ये प्रदान करता है यूनिकोड। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डैश एक सॉफ्टवेयर कोड है जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम इंस्टॉल करने के बाद उस प्रोग्राम से जुड़ी किसी समस्या को ठीक करने के लिए प्रयुक्त हो सकता है। तो ये कौन सा होता है? तो ये होता है आपका पेज। क्या होता है? पेज। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, डीवीडी इसका एक उदाहरण है। तो ये होता है कि इसका ऑप्टिकल डिस्क का। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, गायरोस्कोप के सिद्धांत का प्रयोग डैश में नहीं किया जा सकता। तो ये नहीं किया जा सकता किसमें? इंकजेट प्रिंटर में। किसमें नहीं किया जा सकता? इंकजेट प्रिंटर में जो गायरोस्कोप है इसके यूज नहीं किया जा सकता। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बुनियादी कंप्यूटर सिस्टम की पेरिफेरल डिवाइसों में यह शामिल नहीं होता है। तो कौन सा नहीं होता है? तो ये नहीं होता आपका सीपीयू। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट हो जाएगा। चलिए तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आज का आपका ये लास्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में एक फंक्शन के अंदर से दूसरे फंक्शन को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसको क्या बोलते हैं, यानी कि जो एमएस एक्सेल होता है उसमें एक फंक्शन के अंदर दूसरे फंक्शन को क्या बोला जाता है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट फंक्शन। क्या हो जाएगा? नेक्स्ट फंक्शन। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। आज के इस वीडियो में हमने कंप्यूटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व कर लिया है, जो आपकी जो Railway NTPC की एग्जाम हुई थी 2016 में, उसमें ये क्वेश्चन पूछे गए थे, क्योंकि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको अपने सभी दोस्तों के पास में इसको शेयर करना है और लाइक ज़रूर करना है और इसकी PDF आपको टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेनी है। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.